नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो आत्मनिर्भरता को एक और बड़ा बूस्ट दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। हमारे द्वारा 900 से भी अधिक मिलिट्री items के इंपोर्ट के ऊपर अब प्रतिबंध लगा दिया गया है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे इकोनॉमिक टाइम्स की ये खबर है जो कि कल दोपहर को ही सामने आई है। India's defence ministry approves fourth positive indigenisation list in order to boost the local manufacturing. बात करेंगे कौन सी कौन सी वो items हैं जो कि यहाँ पे बैन करी गई हैं, कितनी सेविंग इससे हमको होने वाली है और इसके अलावा क्या फायदे हमें इससे होने वाले हैं उनको भी समझा जाएगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा दोस्तों, pathfinder आपके लिए लेकर आया है इंडिया का सबसे कॉम्प्रिहेंसिव, सबसे ज्यादा अफोर्डेबल UPSC CSE बैच, जिसमें कि आपको संपूर्ण Prelims और Mains की तैयारी मात्र आठ हजार रुपए में करवाई जाएगी, विच ऑल्सो इंक्लूड्स नौ सौ से भी अधिक घंटे की लाइव क्लासेस इसमें अवेलेबल करवाई जाएंगी। साथ ही में इसमें टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल करवाई जा रही है। ये बैच दोस्तों हिंदी एवं इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। इसका जो इंग्लिश बैच है वो एक जून से स्टार्ट हो रहा है और जो हिंदी बैच है वो पंद्रह जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। यदि आप लोग केवल टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मात्र तीन हजार में आपको डेडिकेटेड Prelims की टेस्ट सीरीज मिल जाएगी और मात्र तीन हजार में ही आपको डेडिकेटेड Mains की टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवा दी जाएगी। किसी भी कोर्स में एनरोल करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसके लिंक्स दे दिए गए हैं। एनरोल करते समय you can use this coupon code ANIUPSC. All right, so basically ये बताया जा रहा है कि Defence Ministry के द्वारा चौदह मई को एक नई फ्रेश लिस्ट को अप्रूवल दिया गया है, जिसमें कि नौ सौ अट्ठाईस कंपोनेंट्स एंड सब सिस्टम्स हैं that will only be procured from domestic firms, क्योंकि उनके ऊपर अब import के जो प्रतिबंध हैं वो लगा दिए गए हैं। ये आपको बताना चाहूंगा, चौथी ऐसी सूची है जो कि हमारी सरकार के द्वारा रिलीज करी गई है। इसको हम लोग नेगेटिव import लिस्ट का नाम नहीं देते हुए हम लोग इसको पॉजिटिव indigenisation list का नाम देते हैं, जिसमें कि डॉक्यूमेंट में बताया गया है कि ये सारे के सारे items हैं जिनके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है। नंबर वन आते हैं line replacement units, number two आते हैं sub systems and components, and number three आते हैं कई सारे छोटे मोटे इक्विपमेंट्स एंड वेपन्स। ये बाकी चीजें तो क्लियर हैं, लेकिन जो ये लाइन रिप्लेसमेंट यूनिट्स हैं ये क्या चीज होती हैं? सो, कोई भी बड़ा आप लोग वेपन मान लीजिए, बड़ा कोई इक्विपमेंट मान लीजिए, फॉर एग्जांपल कोई लड़ाकू विमान है, फॉर एग्जांपल कोई जहाज है, कोई स्पेसक्राफ्ट है, उसमें ऐसी चीजें जो कि जल्दी जल्दी रिप्लेस करनी होती हैं किसी ऑपरेटिंग लोकेशन पर, उनको लाइन रिप्लेसमेंट यूनिट्स कहा जाता है। इसको एक बड़े सिंपल तरीके से अगर समझाना चाहूं तो फॉर एग्जांपल किसी एयरप्लेन का इंजन है तो that is not a line replacement unit, लेकिन इंजन के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं, कोई छोटा मोटा पार्ट खराब हो गया, आपने उसको सडनली अनप्लग करके एक नए पार्ट से रिप्लेस कर दिया, उसको लाइन रिप्लेसमेंट यूनिट कहा जाता है। तो दे ये छोटे लेवल के कंपोनेंट्स होते हैं जिनके ऊपर अब सरकार के द्वारा प्रतिबंध लगाया गया है। बताया यह भी जा रहा है कि इन 928 strategically important line replacement units, system, spare parts, components वगैरह को अगर हम लोग पॉजिटिवली इंडिया में प्रोड्यूस करते हैं तो इससे जो हमारा इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन का सेविंग होने वाला है ये ऑलमोस्ट 715 करोड़ का सेविंग होने वाला है। यानी कि अब इन चीजों के ऊपर इंडिया को इंपोर्ट करने के लिए खर्चा नहीं करना पड़ेगा। और ये लिस्ट जो है, ये लिस्ट के अंदर जो items दी हुई हैं इनके ऊपर प्रतिबंध लगना शुरू हो जाएगा दिसंबर 2023 के बाद, और ये दिसंबर 2028 तक चलते चलते ये पूरा जो लिस्ट है ये इंप्लीमेंट हो जाएगा एंड उसके बाद एक भी आइटम इस लिस्ट में आने वाली वो इंपोर्ट नहीं करी जाएगी। अगेन बताना चाहूंगा, ये जो हमने चौथी लिस्ट रिलीज करी है इसके पहले तीन ऐसी लिस्ट ऑलरेडी रिलीज हो चुकी हैं। जो पहली लिस्ट थी वो दोस्तों दिसंबर 2021 में आई थी, दूसरी लिस्ट मार्च 2022 में आई थी और तीसरी लिस्ट जो है वो अगस्त 2022 में लाई गई थी। आप लोग यहाँ पे देख भी पाएंगे कि नंबर वन जो लिस्ट है वो दिसंबर 29, 2021 को रिलीज करी गई थी, जिसमें कि ministry of defence ने एक नोटिफिकेशन जारी करी थी। लगभग 2500 से भी अधिक items के इंपोर्ट के ऊपर इन्होंने कहा था बैन लगाया जाएगा, जिससे कि हमें सालाना 3000 करोड़ की बचत हो सकती है। इसमें भी इन्होंने यही कहा था कि ये लगभग लगभग पांच साल में आपका इंप्लीमेंटेशन किया जाएगा। उसके बाद दूसरी लिस्ट जो है वो मार्च 2022 में आई थी और तीसरी लिस्ट आपके सामने है अगस्त 2022 में लाई गई है। 780 defence items in third negative import list of sub systems आप लोग देख सकते हैं। ऑफिशियली इसको पॉजिटिव indigenisation list ही कहा जाता है। मीडिया हाउसेस कभी कभार इसको नेगेटिव इंपोर्ट लिस्ट का नाम दे देते हैं, लेकिन इसका official name basically positive indigenisation list PIL के नाम से ही चलता है। तो इसमें जो लिस्ट, जो अभी तक तीन लिस्टें निकाली गई हैं, इसमें 2500 से भी अधिक items हैं, जिसमें कि 2500 items को ऑलरेडी हम लोग इंडिजनाइज कर चुके हैं और 1238 items ऐसी हैं जिनको कि बेसिकली आने वाले गिवन टाइमलाइंस के अंदर इंडिजनाइज किया जाएगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहूंगा, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि एक और लिस्ट भी चल रही है। सरकार के द्वारा दो तरह की लिस्टों को निकाला जा रहा है। एक आपकी जो लिस्ट है वो बड़े वेपन्स के लिए, बिगर वेपन सिस्टम्स के लिए निकाली जा रही हैं, और एक जो आप यहां पे देख रहे हैं ये बेसिकली सब कंपोनेंट्स, सब सिस्टम्स, स्पेयर पार्ट्स के लिए लिस्ट को निकाला जा रहा है। जिस चीज के बारे में हम लोग वीडियो बना रहे हैं वो आज ये वाली कंपोनेंट्स वाली लिस्ट है। जो बिगर वेपन्स वाली लिस्ट है उसका सिलसिला हमने 2020 में शुरू किया था, उसमें भी तीन बड़ी लिस्ट हैं जो कि ऑलरेडी आ चुकी हैं, 20, 21 और 22 की। उदाहरण के तौर पे आप देख सकते हैं कि 9 अगस्त 2020 जब कोविड का टाइम चल रहा था, उसी टाइम पे इंपोर्ट एम्बार्गो लगाया गया था on 101 items beyond given timelines to boost the indigenisation of defence production. इसमें दोस्तों बड़े-बड़े हथियार जो कि हम लोग बड़े-बड़े देशों से प्रोक्योर करते हैं उनके ऊपर बेसिकली प्रतिबंध को लगाया गया था।
जो मैंने आपको बताया कि 1238 ऐसी items हैं जिनका इंडिजनाइजेशन का प्रोसेस शुरू हो चुका है, उसमें 310 बल्कि ऐसी items हैं जो कि ऑलरेडी इस प्रोसेस से गुजर चुकी हैं। 262 from the first positive list, 11 from the second list and 37 from the third positive indigenisation list इस प्रोसेस के थ्रू ऑलरेडी गुजर चुकी हैं। क्लियरली आप देख सकते हैं कि काफी अग्रेसिवली हम लोग चीजों को इंडिजनाइज करने का प्रयास कर रहे हैं। इसका फायदा क्या होगा? फायदे बहुत सारे हैं। नंबर वन, ऑब्वियसली हमारा जो import डिपेंडेंस है वो कम होगा। import डिपेंडेंस है तो साथ में दोस्तों जो import बिल है वो भी कम होगा। import बिल कम होगा तो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट भी यहाँ पे कम होगा। इसके अलावा क्योंकि हम इन चीजों को अब घरेलू तौर पे इनका उत्पादन करेंगे तो जो हमारी घर की इंडस्ट्रीज हैं, जो हमारी भारत की इंडस्ट्रीज हैं, एमएसएमईज हो गई या इंडियन इंडस्ट्रीज हो गई, उनको फायदा होगा। क्योंकि गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर को भी बूस्ट दे रही है तो प्राइवेट इंडियन इंडस्ट्री को भी यहाँ पे काफी अच्छा बूस्ट मिलने वाला है। एंड क्योंकि ये चीजें बिना रिसर्च के नहीं बनती हैं तो अकेडमिक और रिसर्च इंस्टीट्यूशंस की भी अब हमें इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलने वाली है। एंड अल्टीमेटली अगर हम अपनी प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम लोग हमारे निर्यात को भी बढ़ाएंगे। वैसे भी हमारे टारगेट्स हैं कि हमें आने वाले पांच सालों में लगभग लगभग एक्सपोर्ट टारगेट फाइव बिलियन डॉलर्स के आसपास का है। अगर उसको भी अचीव करना है तो ये ऑब्वियस है कि हमें हमारी प्रोडक्शन को बढ़ाना होगा। तो ये जितनी भी लिस्टें निकाली जा रही हैं ये उसी दिशा में एक एक करके कदम लिए जा रहे हैं। बाकी आपकी इस पे क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक हमारी पर्सपेक्टिव सीरीज को नहीं चेकआउट किया है तो जरूर चेकआउट कीजिए। आपकी UPSC डाउट्स, आपके डूज एंड डोंट्स इसी पर्टिकुलर सीरीज के माध्यम से क्लियर हो सकते हैं। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.